जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr.Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो www.patreon.com/drarshikhan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं।
लोग जिनको देश ने नकार दिया है, जिन्हें देश अब स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है, जो निराशा की गर्त में डूब चुके हैं, वो आजकल माला जपते हैं, माला, और वो कह रहे हैं modi तेरी Qabr Khudegi। ये निराशा के गर्त में डूबे लोग ये कह रहे हैं, माला जपते जपते कह रहे हैं, मैं modi तेरी Qabr Khudegi। लेकिन देश कह रहा है, हिंदुस्तान के आवाज कह रही है, हिंदुस्तान का हर कोना कह रहा है, modi तेरा कमल खिलेगा।
पैसा जमीन में गाड़ दो लेकिन बैंक में मत रखो, पता नहीं कौन सा बैंक कब डूब जाए। ये झारखंड के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन का बयान है। दूसरी तरफ मुल्क के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi शिलांग में मंच पर खड़े होकर बयान दे रहे हैं कि वो लोग कह रहे हैं कि modi तेरी Qabr Khudegi। वहीं दूसरी तरफ इंसानियत को शर्मसार करने वाली वारदात यानी नासिर जुनैद के कातिलों की अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई है। घिनौने सियासी तमाशे का लेवल ये है कि मुल्क में जगह-जगह सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं। ऐसे दौर में किसी भी कातिल का 24 घंटे से ज्यादा फरार रहना मुमकिन नहीं है, लेकिन तकरीबन एक हफ्ते के बाद भी गुनाहगार फरार है। कुल मिलाकर भारत संजीदा मुश्किल में है।
एक तरफ अडानी सेठ इल्जामों से बचकर नहीं निकल पा रहे हैं। दो दिन पहले हिंडनबर्ग के नॉर्थन एंडरसन ने साफ कर दिया कि अंबुजा और एसीसी सीमेंट का एक्विजिशन यानी अधिग्रहण विनोद अडानी के मार्फत हुआ और वही दोनों कंपनियों के मालिक हैं। दोनों कंपनियों को खरीदने का पैसा मॉरिशस से आया। मतलब ब्लैक मनी भारत वापस लाने का वादा अडानी जैसे सेठों के लिए किया गया था। दूसरी तरफ हरियाणा में नासिर जुनैद के हत्यारों के सपोर्ट में रैलियां हो रही हैं। वहीं पंजाब में एक और भिंडरावाला का उरूज होता नजर आ रहा है। खालिस्तानी सपोर्टर्स अमृतपाल सिंह के आगे आम आदमी पार्टी की पूरी मान सरकार बौनी दिख रही है और पुलिस थाने पर हथियारों के साथ धावा बोला जा रहा है। उधर एलआईसी के 29 करोड़ पॉलिसी होल्डर्स और लाखों रिटेल इन्वेस्टर्स के तकरीबन पचास हजार करोड़ डूब गए हैं। पर बेस्ट फ्रेंड के खिदमतगार बने साहिब अपनी चुप्पी तोड़ने को तैयार नहीं है। मतलब सेवक को मुल्क की आवाम की रत्ती भर भी फिक्र नहीं है। हिंडनबर्ग रिपोर्ट को अब तकरीबन एक महीना हो चुका है और दुनिया के अरबपतियों की फोर्ब्स लिस्ट में अडानी 30 दिन में तीसरे से 26वें नंबर पर आ गए हैं। वहीं इन्वेस्टर्स के 10 लाख करोड़ खाक हो चुके हैं। डीबी पावर हाउस हाथ से निकल चुका है। एलआईसी भी जबरदस्त नुकसान झेल रहा है, लेकिन जांच एजेंसियां खामोश हैं। खैर, दुनिया जानती है कि भारत की एजेंसियां क्यों खामोश हैं। वैसे आपको बता दूं कि 30 सितंबर 2022 के आंकड़ों के मुताबिक एलआईसी का टोटल एसेट्स अंडर मैनेजमेंट यानी एयूएम 41.66 लाख करोड़ रुपए था। एलआईसी ने कहा था कि अडानी ग्रुप में उसका इन्वेस्टमेंट उसके टोटल एयूएम से एक फीसदी से भी कम है। एलआईसी ने अडानी ग्रुप की सात कंपनियों में 30,127 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है। अब जरा ध्यान से सुने दोस्तों, 24 जनवरी को इस इन्वेस्टमेंट की कीमत 81,268 करोड़ रुपए थी, लेकिन सिर्फ तीन दिन बाद ये 56,142 करोड़ रुपए हो गई और आज की तारीख में ये सिर्फ 33,149 करोड़ रुपए ही रह गई है। यही हाल मुल्क के बैंकों का भी है। साथ ही अडानी का ग्रीन फील्ड कॉपर प्रोजेक्ट भी खतरे में है। आपको बता दूं कि कुल 8,673 करोड़ के इस प्रोजेक्ट को State Bank of India, Bank of Baroda और केनरा बैंक से कुल 6,071 करोड़ का लोन मिला है।
अब अगर इंटरनेशनल क्रेडिट एजेंसियां adani के प्रोजेक्ट की रेटिंग घटा देती हैं तो तीनों बैंकों का 75% लोन खतरे में पड़ जाएगा। अहम बात यह है कि कहा जा रहा है कि अप्रैल से इस प्रोजेक्ट को ए माइनस रेटिंग मिलेगी। अगर तीनों बैंक लोन की ब्याज दरें बढ़ाते हैं तो भी जोखिम है, क्योंकि इससे नीचे वाली रेटिंग बी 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 है। दोस्तों, जो लोग adani की एसेट को बेचकर लोन वसूली की बात करते हैं उन्हें मालूम होना चाहिए कि इस नए प्रोजेक्ट की एसेट कॉस्ट 31 मार्च 2022 को लोन मिलने से पहले तक सिर्फ 131 करोड़ थी। अब खैर, सियासी तमाशा यह है कि adani सेठ के इस पूरे मसले से ध्यान हटाने के लिए साहिब जबरदस्त जतन कर रहे हैं। जैसे पहले up me ka ba की पैरोडी बनाकर yogi आदित्यनाथ सरकार पर निशाना साधने वाली neha singh rathore को पुलिस ने नोटिस जारी किया, फिर मनीष सिसोदिया को रडार पर लिया गया और उसके बाद इंडिगो की फ्लाइट से दिल्ली से रायपुर जा रहे कांग्रेस नेता pawan khera को फ्लाइट से उतारकर assam पुलिस के तरफ से गिरफ्तारी का तमाशा किया गया। लेकिन इतने सारे सियासी तमाशे के बावजूद सेठ पर से लोगों का ध्यान हटने का नाम ही नहीं ले रहा है। दरअसल सेठ के सेवक ये दिखाने में जरा भी चूकना नहीं चाहते हैं कि देश में अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी लगी हुई है और मुल्क में assam एक डिटेंशन कैंप है जहां सियासी बंदियों को रखा जाता है। गिरफ्तारी कहीं भी कभी भी हो सकती है, चाहे उसके लिए फौज ही क्यों ना बुलानी पड़े। खैर, कुल मिलाकर हकीकत यह है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को आए एक महीना होने वाला है और adani के तीन स्टॉक हिंडनबर्ग के अंदाजे के मुताबिक 85% डाउन साइड के आसपास पहुंच चुके हैं। मतलब हिंडनबर्ग सही निकला और सेठ गलत। भारत में modi सरकार ने प्राइवेटाइजेशन के आड़ में सारे बड़े ठेके और सरकारी एसेट्स adani के हवाले कर दिए और यही असली वजह थी 8 सालों में adani के 609th नंबर से दुनिया के दूसरे नंबर के कैपिटलिस्ट बनने की कहानी। लेकिन बदकिस्मती से इस तमाशे को हिंडनबर्ग ने समझ लिया और पूरा कैलकुलेशन करके उसने अपनी रिपोर्ट पब्लिश कर दी और नतीजा आप सबके सामने है। महीने भर में ही उसकी आधी दौलत साफ हो गई है। adani को सन 2000 में गुजरात की bjp सरकार ने कौड़ियों के दाम में हजारों एकड़ जमीन बेची थी और उसी जमीन पर उसका मुंद्रा पोर्ट खड़ा हुआ है। adani पर modi लगातार मेहरबान रहे। 2013 में गुजरात में adani को 44 प्रोजेक्ट्स दिए गए। 2014 में जब modi देश के प्रधानमंत्री बने तो adani की तरक्की में पंख लग गए। वेस्टर्न कोस्ट हो या ईस्टर्न कोस्ट, एक के बाद एक बंदरगाहें adani के कब्जे में आने लगी।
साहेब ने बने बनाए एयरपोर्ट्स भी अडानी को सौंप दिए। 2014 के बाद भारत में अब तक कुल आठ एयरपोर्ट्स को चलाने के लिए प्राइवेट हाथों में दिया गया और इनमें से सात एयरपोर्ट्स के मैनेजमेंट और ऑपरेशन का हक अकेले गौतम अडानी की कंपनी अडानी एंटरप्राइजेस लिमिटेड के पास आ गया। जबकि नीति आयोग ने कहा भी कि इस तरह से सारे एयरपोर्ट्स एक कंपनी को नहीं देने चाहिए, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। 2018 में modi सरकार ने सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन प्रोजेक्ट को शुरू किया था। जैसे ही ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया, वैसे ही अडानी ग्रुप की एक कंपनी अडानी गैस की मार्केट वैल्यू चार दिन के अंदर ही तीन हजार करोड़ रुपए बढ़ गई, क्योंकि अडानी गैस को modi सरकार की सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन प्रोजेक्ट में बड़ा ऑर्डर दिया गया। इस प्रोजेक्ट के शुरू होते ही petroleum and natural gas regulatory board यानी पीएनजीआरबी से अडानी को तेरह नए एरियाज में सिटी गैस को एक्सपेंड करने का ठेका मिल गया। 2019 में अडानी ने रोड कंस्ट्रक्शन के सेक्टर में उतरने का फैसला लिया और उसके बाद अडानी को देश के हाईवेज बनाने का ठेके सौंप दिए गए। यूपी की bjp सरकार ने गंगा एक्सप्रेसवे का कंस्ट्रक्शन भी अडानी को सौंप दिया। ये देश की किसी निजी कंपनी को दिया गया अब तक का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट था। दोस्तों, अडानी ग्रुप को साहिब ने हाईवे बनाने के तकरीबन तेरह प्रोजेक्ट्स दिलवाए, जिनके तहत 5000 किलोमीटर से ज्यादा की सड़कों का कंस्ट्रक्शन किया जाना है। वहीं बिजली के सेक्टर में भी अडानी की बादशाहत कायम करवाई गई। अडानी की कंपनी एटीएल modi राज में ही देश की सबसे बड़ी निजी ट्रांसमिशन कंपनी बन गई है। एक वक्त था जब अडानी पावर प्रोजेक्ट दिवालियेपन के कगार पर था, लेकिन गुजरात में bjp सरकार ने इसे बचा लिया। यहां तक कि modi सरकार भी एक ऐसे फैसले में पार्टनर थी जिसके चलते गुजरात में कंज्यूमर्स को बिजली की ज्यादा कीमत चुकानी पड़ रही है। दिसंबर 2018 में गुजरात सरकार ने 2017 में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद अडानी थर्मल पावर प्रोजेक्ट को बिजली के लिए ज्यादा कीमत वसूलने की इजाजत देने का ऑर्डर पास कर दिया। खैर, ग्रीन एनर्जी जो आने वाले दिनों में सबसे अहम होने जा रही है, उसके ठेके भी अडानी को दिए गए। अडानी एग्री लॉजिस्टिक्स लिमिटेड को एफसीआई के जरिए बड़े-बड़े साइलो बनाने के ठेके बांटे गए। कॉपर बिजनेस में भी अडानी ग्रुप की एंट्री हो रही है। इसके लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया समेत दूसरे बैंकों से 6071 करोड़ रुपए का लोन दिलवाया गया। डिफेंस सेक्टर में अडानी को एंट्री दिलवाई गई। यहां तक कि ड्रोन बनाने वाली कंपनी अडानी से खुलवाई गई, ताकि एग्रीकल्चर के सर्वे में काम आने वाले ड्रोन उसी से खरीद लिए जाएं। और भी बहुत कुछ साहिब ने किया सेठ जी के लिए।
जो आप लोग सुनते सुनते थक जाएंगे। कुल मिलाकर कहा जाए तो साफ दिख रहा है कि प्रधान सेवक किस तरह से शुरू से ही सेठ के सेवक की तरह काम कर रहे हैं। बस इसी बात को ध्यान में रखकर adani ग्रुप की गलत प्रैक्टिस के बारे में हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट पब्लिश कर दी और गोदी सेठ की लंका लग गई। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो, दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।